हेलो इन्वेस्टर्स, मैं आपका investor awareness coach Roopesh Jaitly. आज जैसा कि हम लोग बार बार बात करते हैं कि Mutual Fund क्या है, कैसे है और किस तरह से इन्वेस्ट इन्वेस्ट किया जाए, उसी पे बात करेंगे। Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट के लिए आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है, आज इस पे चर्चा करेंगे और ध्यान रखेंगे कि किस तरह से हम Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं और RETURNs हमको किस तरह से आते हैं। तो Mutual Fund में सबसे पहले इन्वेस्ट करने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि आप किस Mutual Fund में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, उसकी किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि किस एएमसी को चुन रहे हैं, उसका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, उस एएमसी ने अपने पिछले फंड्स की परफॉर्मेंस किस तरह दी है। उसके बाद दूसरी बात आती है, उस फंड को आपको चुनना है। एएमसी चुनने के बाद आपको ध्यान ये रखना होता है कि आपको कितने समय के लिए पैसे लगाने हैं, तो आपको कौन सा फंड लेना चाहिए। आप रिस्क ले सकते हैं तो इक्विटी फंड की तरफ जाइए, नहीं रिस्क ले सकते हैं तो आप डेट फंड को चुन सकते हैं। अब इक्विटी फंड में अगर आपने चुन लिया है, आपने मान लिया है कि हाँ आप रिस्क ले सकते हैं, तो उसमें भी कई सारी कैटेगरी हैं, उस कैटेगरी को चुनें जिसमें आप जिस तरह का रिस्क ले सकते हैं। इसके बाद आता है उस फंड को जब आपने चुन लिया तो उसका फंड मैनेजर कौन है और उसका एक्सपीरियंस क्या है, पिछला उसका ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, उसने अपने फंड की परफॉर्मेंस किस तरह दी है। इसके बाद आता है कि आप उस फंड को देखने के बाद उसमें और क्या-क्या चीज़ें देखें जो बहुत छोटी-छोटी होती हैं लेकिन बहुत ज़रूरी होती हैं। इसमें बीटा बहुत काम करता है कि कितनी वोलेटिलिटी है, कितनी हाई वोलेटिलिटी है। अगर बीटा एक या एक से कम है तो मतलब वोलेटाइल कम रहेगा बाज़ार के हिसाब से, लेकिन अगर बीटा एक से ऊपर है तो मतलब हाई वोलेटाइल रहेगा। तो अपने दिल के हिसाब से कि आप कितना वोलेटिलिटी झेल सकते हैं उसके हिसाब से बीटा का ध्यान रखिएगा कि आपने फंड को उसकी परफॉर्मेंस बाज़ार के हिसाब से क्या रहने वाली है। इसके बाद होता है शार्प रेशियो। शार्प रेशियो क्या चीज़ है? शार्प रेशियो जो है वो नोबल लॉरिए विलियम शार्प के नाम से बनाया गया है, उस, उन्होंने इसको ईजाद किया था और ये रिस्क एडजस्टेड RETURNs के हिसाब से होता है, standarddeviation के साथ। इसकी वाइड रेंज हो जाती है जब आप इसको लेते हैं, तो शार्प रेशियो का ध्यान रखें। बात आता है standarddeviation। Standarddeviation अगर हाई है तो आप रिस्क वोलेटिलिटी आपकी हाई रहेगी, इसको भी ध्यान रखें। इसके बाद आपको अपने फंड में ये ज़रूर ध्यान रखना है कि उसकी परफॉर्मेंस किस तरह चल रही है, आप उसको ज़रूर ट्रैक करें। हर छः महीने में उसकी परफॉर्मेंस, उसके इंडेक्स का जो फंड है या इंडेक्स की जो उसकी कंपैरिजन है उससे ज़रूर करें। अगर उसका इंडेक्स बढ़ रहा है और आपका फंड नहीं ठीक से काम कर रहा तो उस फंड से निकल जाएं, because इंडेक्स के चलने का मतलब सब कुछ चल रहा है और आपका फंड नहीं चल रहा, मीन्स उसने अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर ऐसा कुछ ले रखा है। और एक बात लास्ट में और ध्यान रखें कि आपके फंड के पोर्टफोलियो में कौन-कौन से शेयर्स हैं उस पर ज़रूर ध्यान दें। अगर उसमें कोई हाई रिस्क वाले शेयर्स हैं और बाज़ार में कोई इस तरह की चीज़ आ रही है जहां पे वो हाई रिस्क वाले शेयर्स के ऊपर असर आने वाला है तो आप उससे पहले ही निकल जाएं। तो यही सब ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं जब आप एक Mutual Fund अपने लिए सेलेक्ट करें। धन्यवाद।